हेलो दोस्तों, आज के 29 क्वेश्चन से अपने क्वेश्चन की चलिए हम शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, फाइव अपॉन फोर्टीन में से क्या घटाया जाए कि प्राप्त भिन्न सेवन अपॉन फोर्टी टू हो। आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन उसने कहा क्या है, पाँच बटे चौदह में से क्या घटाया जाए। तो हमने कहा कि उसने पाँच बटे चौदह कहा हुआ है, उसमें से बोला है क्या घटाया जाए। तो हमने कहा मान लीजिए आप x घटा दो, x घटा दो। उसने कहा x घटाने पर प्राप्त भिन्न, यानी कि जो प्राप्त हो रहा है भिन्न, यानी कि इक्वल का साइन लगाइए, कितना कह रहा है सेवन अपॉन फोर्टी टू उसने कहा हुआ है। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लीजिए। अब हम एक चीज़ जानते हैं कि जो भी वैल्यू, जैसे हम कि अगर हमें x की वैल्यू निकालनी है तो इसको हमको प्लस में ही रखना पड़ेगा। तो इसको क्या करेंगे, हम इसको वहाँ लेते जाएंगे, इसको यहाँ लेते आएंगे, यानी कि फाइव अपॉन फोर्टीन। अब इसको लेते जाएंगे माइनस का सेवन अपॉन कितना हो जाएगा forty two is equal to x को इधर लेते जाएं तो माइनस से प्लस हो गया और ये प्लस से माइनस हो गया। ठीक है, अब यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, फोर्टी टू इसमें से क्या आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा, फोर्टी टू एलसीएम आ गया, चौदह तिया बयालीस और पाँच तिया पंद्रह, यानी कि पंद्रह माइनस का सात इज इक्वल टू एक्स। तो अब x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह, पंद्रह में से सात को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आठ, अपॉन में कितना आ जाएगा फोर्टी टू, इसको काट लीजिए। ठीक है, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो एक कम दो, यानी कि फोर अपॉन ट्वेंटी वन। तो four upon twenty one option number C आपका करेक्ट हो जाएगा। हमारा अगला थर्टी क्वेश्चन क्या कह रहा है, सोलह सही एक बटे पाँच मल्टीप्लाई करना है, सोलह सही चार बटे पाँच का मान होगा। <coughs> इसका हमको मान निकालना है। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, आई से सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो उसने क्वेश्चन में दिया था ना, तो सोलह सही एक बटे पाँच <coughs> मल्टीप्लाई करना था सोलह सही चार बटे पाँच से। तो हम क्या करेंगे, हम जो सोलह सही लिखा है ना, तो सोलह को प्लस लगाएंगे और एक बटे पाँच इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। ठीक है, बीच में मल्टीप्लाई लगा हुआ, इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको भी इसी तरह लिख लो, सोलह प्लस चार बटे पाँच। ठीक है, आपने कुछ इस तरीके से लिख लिया, इसको सोलह प्लस एक बटे पाँच, सोलह प्लस का चार बटे पाँच, आपने इस तरह लिख लिया। ठीक है, अब इससे क्या करिए, मल्टीप्लाई करना स्टार्ट कीजिए, यानी कि सोलह को सोलह से मल्टीप्लाई कीजिए। तो सोलह को जब सोलह से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ छप्पन।
अब फिर से जो सोलह है, सोलह को मल्टीप्लाई करेंगे चार बटे पाँच से। यहाँ पे प्लस लगा हुआ है तो प्लस लगा लेंगे। प्लस सोलह को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? चार बटे पाँच से मल्टीप्लाई कर लेंगे। ठीक है, अब क्या करेंगे? अब जो एक बटे पाँच, अब इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे। <coughs> प्लस लगाइए, यानी कि सोलह को एक बटे पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक, फिर एक बार इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा? एक बटे पाँच मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा? चार बटे पाँच। ठीक है, इतना कर लिया आपने। अब आप देख लो दो सौ छप्पन प्लस, अब देखो सोलह यहाँ भी है, सोलह यहाँ भी है, तो क्या करेंगे? सोलह को हम क्या कॉमन लिख सकते हैं? कॉमन हमने लिख लिया, एक ब्रैकेट लगाइए, चार बटे पाँच ये लिखा, प्लस में लगाइए वन अपॉन फाइव आपने यहाँ लिख दिया। ठीक है, अब बाकी ये दोनों बचे हुए हैं, दोनों को यहाँ लिख लीजिए, लिख लिया आपने, प्लस का one upon five into four upon five लिख लिया आपने। ठीक है, उनको सॉल्व कर लीजिए। टू फिफ्टी सिक्स प्लस का सिक्सटीन, ये कितना हो जाएगा? फाइव अपॉन फाइव हो जाएगा। यह कितना हो जाएगा? चार एक कम चार और पाँच पचे पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए पाँच से पाँच कट गया तो कितना होगा? दो सौ छप्पन प्लस का सोलह, ये कर लिया आपने, प्लस का चार बटे कितना हो जाएगा? पच्चीस, चार बटे पच्चीस हो गया। अब जब आप इसे ऐड करोगे तो कितना? दो सौ छप्पन प्लस का सोलह कितना हो जाएगा? दो सौ बहत्तर प्लस चार बटे पच्चीस। तो दो सौ बहत्तर प्लस चार बटे पच्चीस को कैसे लिख सकते हो आप? दो सौ बहत्तर सही चार बटे पच्चीस। ठीक है, दो सौ बहत्तर सही चार बटे, तो ऑप्शन नंबर आपका डी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, दो सौ बहत्तर सही चार बटे पच्चीस। नेक्स्ट हमारा इकतीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? तेरह बटे पंद्रह, पंद्रह बटे सत्रह, सत्रह बटे उन्नीस तथा उन्नीस बटे इक्कीस में कौन सी संख्या सबसे बड़ी है? आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं करना हम। तो देखिए जो तेरह बटे पंद्रह लिखा हुआ है, पंद्रह बटे सत्रह, सत्रह बटे उन्नीस और उन्नीस बटे इक्कीस ही तो लिखा हुआ है। तो अब आप एक चीज़ देखो कि तेरह और पंद्रह में जो अंतर आ रहा है, जो डिफरेंस आ रहा है, कितने का आ रहा है अंतर? दो का ही तो आ रहा है, यानी कि पंद्रह में से तेरह गया तो दो बचेगा। वहीं अब पंद्रह और सत्रह में जो अंतर आ रहा है कितने का? दो का तो अंतर आ रहा है, सत्रह में से पंद्रह गया दो। वहीं अगर यहाँ बात की जाए तो यहाँ पे अंतर कितना आ रहा है? दो का।
वही यहाँ बात की जाए अंतर कितना आ रहा है हमारे पास में, दो का अंतर आ रहा है। यानी कि आप ये देख रहे हो कि जो आपका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दे रखा हुआ है, इन सब में अंतर जो है दो का आ रहा है। कितना अंतर आ रहा है? अंतर दो का आ रहा है। और जब कभी भी अगर अंतर, अंतर क्या हो, अगर एक जैसा हो, समान हो, तो हमेशा जो सबसे बड़ी अंश वाला होगा वही सबसे बड़ा होगा। ठीक है, क्या होगा? सबसे बड़ा होगा। यानी कि हमने क्या कहा, सबसे बड़े अंश वाली भिन्न बड़ी होगी। कब बड़ी होगी? जब अंश और हर का अंतर हमारा समान होगा, यानी कि अंश तथा हर का अंतर जब समान होगा तो सबसे बड़ी वाली अंश वाली भिन्न हमारी सबसे बड़ी होगी। तो देखिए सबसे बड़ा अंश कितना है, तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, तो उन्नीस सबसे बड़ा अंश हो गया, तो यानी कि उन्नीस बटे इक्कीस ही हमारी सबसे बड़ी भिन्न हो जाएगी। तो उन्नीस बटे इक्कीस हमारा कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। हमारा बत्तीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में अवरोही क्रम में भिन्न है, यानी कि कौन सा भिन्न अवरोही क्रम में है जो करेक्ट है। आपके ऑप्शंस दिए हुए हैं, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। ठीक है, तो हम अवरोही क्रम में सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास ये अंश है और ये हर है, यानी कि जो अंश और हर हुए, यानी उसमें सबसे पहले जो हर दिया हुआ पाँच नौ सात, देखिए यहाँ भी पाँच है नौ है सात है, यहाँ भी देखिए पाँच है नौ सात है, यहाँ भी देखिए पाँच है नौ है सात, यानी कि पाँच नौ और सात जो हर हैं उनका हम क्या कर लेंगे, एलसीएम, यानी कि फाइव नाइन और जो सेवन है इसका हम ले लेंगे एलसीएम। क्या ले लेंगे, एलसीएम। तो जब एलसीएम लेंगे क्या हो जाएगा, पाँच नौ पचे पैंतालीस, और पैंतालीस को सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा तीन सौ पंद्रह, यानी कि जो हमारे पास एलसीएम आ जाएगा वो तीन सौ पंद्रह तो हमारा एलसीएम हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, एलसीएम तीन सौ पंद्रह आ गया। अब आइए पहले ऑप्शन पे चलते हैं, जैसे तीन बटे पाँच लिखा हुआ है, तो ठीक है तीन बटे पाँच, तो यानी कि एलसीएम हमारे पास आया है तीन सौ पंद्रह, उसमें जो हमारे पास पाँच है ना ये, इसको इससे भाग कर दीजिए, भाग कर दिया आपने तो कितना हो गया, पाँच छः के तीस और पाँच तिया पंद्रह हो गया, यानी कि तिरसठ आ गया। अब हमें क्या तिरसठ ही बनाना है, यानी कि तीन बटे पाँच जो दिया हुआ तीन बटे पाँच मल्टीप्लाई कर दीजिए, जैसे सिक्सटी थ्री को ऊपर और नीचे दोनों से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारे पास में, इसको जब हम करेंगे गुणा करेंगे तो वन एट्टी नाइन, नीचे का नीचे से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास में थ्री वन फाइव। ठीक है, फिर अब हमारे पास आ गया सात बटे नौ, सात बटे नौ है तो यानी कि तीन सौ पंद्रह में नौ से भाग दे दीजिए तो कितना हो जाएगा, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ पचे पैंतालीस हो गया। अब देखिए सात बटे नौ था ना, तो सात बटे नौ में ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पैंतीस से मल्टीप्लाई करेंगे, तो पैंतीस यहाँ लिखेंगे और पैंतीस यहाँ भी लिख देंगे। ठीक है, इससे मल्टीप्लाई कर लीजिए, पैंतीस को सात से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा टू फोर्टी फाइव। वहीं नौ को पैंतीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन सौ पंद्रह। फिर नेक्स्ट हम क्या लिखेंगे, तीन सौ पंद्रह, अब कितना लिखेंगे हम, सात, तो यहाँ लिख लीजिए सात इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस हो गया। फिर अब क्या लिखोगे, छः बटे सात, यानी कि छः बटे सात, छः बटे सात मल्टीप्लाई किससे करेंगे, फोर्टी फाइव से, तो forty five into forty five हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, दो सौ सत्तर, और पैंतालीस को सात से करेंगे तो हो जाएगा तीन सौ पंद्रह। ठीक है, यानी कि एक आ गया one eighty nine upon three one five, एक आया दो सौ पैंतालीस बटे तीन सौ पंद्रह, एक आया दो सौ सत्तर बटे तीन सौ पंद्रह। अब देखो जो भी अंश आपका दिया वो one eighty nine, two forty five, two seventy, अंश सारे हमारे अलग अलग हैं, लेकिन हर हमारे क्या हैं, एक जैसे हैं। तो अंश की अगर हम कंपेयर करेंगे, अगर अंश की तुलना करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो सौ सत्तर बटे तीन सौ पंद्रह, फिर दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस बटे तीन सौ पंद्रह और एक सौ नवासी बटे तीन सौ पंद्रह। ये हमारे अवरोही क्रम हो गया, यानी कि सबसे पहले सबसे बड़ा 270, फिर 245, एक सौ नवासी। अब देखिए 270 वाला कौन सा है हमारे पास में, छः बटे सात वाला ही तो था, तो सबसे पहले हमारे पास छः बटे सात हो जाएगा। उसके बाद छः बटे सात के बाद हमारे पास क्या ग्रेटर देन हो जाएगा, 245 वाला कौन सा है, सात बटे नौ वाला है, तो सात बटे नौ हो जाएगा। फिर उसके बाद लास्ट हमारा क्या बचेगा, तीन बटे पाँच है, तो तीन बटे पाँच हो जाएगा। ठीक, 270 वाला हमने छः बटे सात, दो सौ पैंतालीस वाला सात बटे नौ, एक सौ नवासी वाला तीन बटे पाँच। तो देखिए हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, छः बटे सात, सात बटे नौ और तीन बटे पाँच हमारा करेक्ट हो जाएगा।